जब हमारे धर्म के साथ होता है, कुछ भी गलत होता है, तो क्या हिंदुओं ने ठेका लिया शांत रहने का? मतलब हर बार हिंदू ही पिसेगा। बहुसंख्यक काहे के हम? हम बहुसंख्यक 80 परसेंट अस्सी परसेंट अस्सी परसेंट बोल बोल के तो हम दबाए जा रहे हैं। वहाँ टुकड़े टुकड़े गैंग है कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। आतंकवादियों के समर्थन में नारे लगाए जा रहे हैं। खुश नसीब हो जो हिंदुस्तान में अभी भी तुम जिंदा हो। ये देश कलाम को पूछने वाला है, कसाब को नहीं पूछते। ये राहुल गांधी जी जय श्री राम बोलते हुए कभी आपने मीडिया में सुना है? ये सोनिया गांधी जी को कभी सुना है? क्योंकि उनको पहले ही बताया गया है कि आपके वोट चले जाएंगे अगर आपने जय श्री राम बोला।
जैसे ही नवरात्र स्टार्ट हुआ था उसके दौरान भी लोग उत्साह में रैलियां निकाल रहे थे करौली में, उस टाइम भी पथराव हुआ बाइकों पे, लोग बहुत ज़्यादा घायल हुए, वहाँ पे आगजनी हो गई। तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? कहीं ना कहीं हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है।
देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि मैं पहले आपके मीडिया के माध्यम से एक बात बताना चाहूँगा कि कट्टरवाद हिंदुओं में कहीं भी नहीं है। अगर मैं काशी काबा एक है, एक है राम रहीम मैं बोल रहा हूँ, और अगर मैं जय श्री राम बोल रहा हूँ, और अगर मैं अस्सलाम वालेकुम बोल रहा हूँ, तो मेरा नाम दीपक शर्मा है, मेरा नाम उससे दानिश नहीं हो सकता। एक बात मैं दिमाग में डाल दूँ इस मीडिया के माध्यम से उन कट्टरवाद लोगों के लिए कि कोई भी जाति धर्म के लिए अगर उसके धर्म की, धर्म के हक में नारे लगाता है तो उसका धर्म नहीं बदला जा सकता कभी। दूसरी बात यह है कि मैं एक मीडिया के माध्यम से बात बोलना चाहूँगा, ये राहुल गांधी जी जय श्री राम बोलते हुए कभी आपने मीडिया में सुना है? ये सोनिया गांधी जी को कभी सुना है? क्योंकि उनको पहले ही बताया गया है कि आपके वोट चले जाएंगे अगर आपने जय श्री राम बोला। उन्होंने किसी भी रैली में हर हर महा हर हर महादेव बोला है? हमारे अभी अभी अगले महीने अभी अगले महीने ईद है, हम हम ईद में भी गले मिलके ईद मनाएंगे, मगर हम ईद में अगर वहाँ हमारे मुस्लिम भाई ईद खोल रहे होंगे, रोजे इफ्तार पार्टी खोल रहे होंगे, जो व्यक्ति अगर हमें पता लग जाए उसने रोजा रखा है तो हम उसके आगे कुछ खाते पीते नहीं है, क्योंकि हमारा धर्म सिखाता है। मगर जब हमारे धर्म के साथ होता है, कुछ भी गलत होता है, तो क्या हिंदुओं ने ठेका लिया शांत रहने का? मतलब हर बार हिंदू ही पिसेगा। बहुसंख्यक काहे के हम? हम बहुसंख्यक 80 परसेंट अस्सी परसेंट अस्सी परसेंट बोल बोल के तो हम दबाए जा रहे हैं। आप एक बात बताइए, आज इतनी भीड़ में अगर कोई मुस्लिम भाई भारत माता की जय बोल देगा तो क्या उसका नाम बदल जाएगा? बदलेगा भैया उसका नाम? और अगर मैं बोलता हूँ अल्लाह अकबर, तो क्या मैं मुस्लिम बन जाऊंगा? मेरा राशन कार्ड में क्या नाम चेंज हो जाएगा? उसके लिए मुझे बनना पड़ेगा। आज एक भाई ने खुद स्वीकार करा कि हम पहले राजपूत तोमर थे, उन्होंने माना, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि आप हिंदू धर्म से अगर आप मुस्लिम धर्म में गए हैं, आप अल्लाह को मानते हैं, हमें बहुत खुशी है, आप खुदा को मानते हैं, हम भी उनकी इज्जत करते हैं, वो धर्म है, क्योंकि हमारा धर्म सनातन धर्म सिखाता है। मगर आप हमारे धार्मिक कार्यक्रमों में हर बार आपका काम है कुछ ना कुछ टांग अड़ानी, कुछ ना कुछ रोरा डालना। कट्टरवाद हमारे धर्म में एक बिल्ली को, एक चूहे को भी मारना जो है वो गुनाह है।
हम लोग, हम लोगों में व्रत के टाइम पे एक मच्छर नहीं मार सकते, हम लोग क्यों कट्टरवाद पैदा करेंगे? कट्टरवाद इन लोगों के अंदर है और चंद लोगों के थ्रू, चंद लोगों ने ये गंदी राजनीति कर कर, आप जेएनयू में जाके देखिए उन बहनों को, उन माताओं को जिनको हम कंजकों को पूछते हैं, ये सनातन धर्म में मैं फकर से कहता हूँ मैं हिंदू हूँ, उसके बाद मैं कहता हूँ मैं हिंदुस्तानी भी हूँ, मैं फकर से कहता हूँ कि हमारे देश में कन्याओं को पूजा जाता है, उनके पैर धोए जाते हैं, उनको चुन्नी दी जाती है और उपवास रख के हमारी माताएं बहनें उन कंजकों को पूजने के बाद, जोत जलाने के बाद, अपना व्रत खोल कर उनकी पूजा करने के बाद, हम लोग शांत स्वभाव के लोग हैं, मगर इतना मत दबाइए हमें कि वो एक कहावत है, एक गाना है, एक मीडिया के माध्यम से बताना चाहूँगा, ना छेड़ो हमें हम सताए हुए हैं, ना छेड़ो हमें हम सताए हुए हैं, इस दिल में इतना दर्द और इतना जहर मत भरो कि हम जैसे नव युवाओं को एक दिन कोबरा का रूप धारण करना पड़े, क्योंकि अब हिंदू, अब सनातन धर्मी हर एक व्यक्ति जाग चुका है। अगर इस देश में देवी माता है, अगर देवी माता ने हम जैसे युवाओं को बोला तो हम काल भैरव भी बन सकते हैं। और काल भैरव फिर जो, और काल भैरव जो है वो सच्चाई के लिए और धर्म के लिए सारे काम करेगा। जेएनयू में क्या हो रहा है? जेएनयू एक पढ़ाई के लिए यूनिवर्सिटी नहीं रही। भाई मैं आपके माध्यम से कहना चाहूँगा, Khabar India के माध्यम से, यूनिवर्सिटी चलाइए, मगर वहाँ पर मोदी जी और जो शिक्षा मंत्री है, देखिए दिल्ली के शिक्षा मंत्री तो कुछ कहेंगे ही नहीं, क्योंकि दिल्ली के शिक्षा मंत्री जी को पता है कि हमें तो वहाँ से वोट मिल रहे हैं, क्योंकि वहाँ टुकड़े, वहाँ टुकड़े टुकड़े गैंग है कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अफजल हम शर्मिंदा है, तेरे कातिल जिंदा है, मतलब आतंकवादियों के समर्थन में नारे लगाए जा रहे हैं। खुश नसीब हो जो हिंदुस्तान में अभी भी तुम जिंदा हो, खुश नसीब हो। अगर ये किसी और मुल्क में जहाँ शरीयत चलती है, जहाँ सीरिया है, जो पाकिस्तान है, इराक है, ईरान है, अगर वहाँ आपने ऐसे नारे लगाए हुए होते तो शायद मुझे बताने की ज़रूरत नहीं थी आज उनकी बॉडी या आज वो कहाँ होते, किस जगह होते। जेएनयू में जो भी घटना हुई है, मुझे पता लगी है मीडिया के माध्यम से, वहाँ जाने के बाद मेरे को खुद भी महसूस हुआ है, एक झंडा लगाने के लिए आप हिंदुओं को मना कर रहे हो, वो भी हिंदुस्तान में। अगर हमने कहीं झंडा लगा दिया भगवा, हम किसी का उतार के नहीं लगाते, हम तो पीपल के पेड़ को भी पूछते हैं। हमारे अंदर इतना ठहराव है, हमारी टक्कर कौन सा धर्म कर सकता है? हम सबके धर्म की इज्जत करते हैं, हम सबके धर्म को मानते हैं। उन माताओं को, बहनों को सताया जा रहा है जो नवरात्रि का व्रत रखते हैं। आपको नौमी वाला दिन ही मिलता है मांस मटन खाने को, आप खाइए, हमें कहाँ मनाइए। दुनिया भर की दुकानें खुल रही है, सभी रेस्टोरेंट में एक टेबल इधर होता है जो व्रत रख के उपवास खोलते हैं, एक टेबल इधर होता है नवरात्रों में। तो क्या हम उनको ज़बरदस्ती कहते हैं कि नहीं आप किसी और रेस्टोरेंट में जाके मांस खाइए? कई बार वेज और नॉन वेज रेस्टोरेंट एक ही होता है, हमने बैन लगवाया कहीं, हमने तो कहीं बैन नहीं लगवाया है। जेएनयू में जो भी घटना हुई है वो बहुत गलत है। इसमें शिक्षा मंत्री को दिल्ली के और जो देश के शिक्षा मंत्री है उनको वो तो आपने बिल्कुल ठीक कहा है, जो दिल्ली के शिक्षा मंत्री है उनके कान में तो अभी वो इलेक्शन में लगे हुए हैं, अभी वो गुजरात में है, अभी वो उत्तराखंड में है, उनको उनको अभी फुर्सत नहीं हो रही इलेक्शन से। और दूसरा उनके वोट है वहाँ पे, चंद गिने चुने वोट है, मगर उससे कुछ भी नहीं होना। और किसी भी कांग्रेसी नेता के मुंह से मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कांग्रेस की, कि कांग्रेस में कभी भी कोई भी अध्यक्ष का इलेक्शन ही नहीं होता है। ये जो देश की आज़ादी की बातें करते हैं, अरे अपने अध्यक्ष को ही आज़ादी पूर्वक एक बार चुन लो। सचिन पायलट, हम कांग्रेस के भी लोगों की कई ऐसे लोग हैं जिनके हम नेताओं का मान करते हैं, सम्मान करते हैं, जो भारत के लिए तन मन धन से सेवा करना चाहते हैं, उनको क्यों नहीं आगे करते? क्योंकि वो सच्चे हिंदुस्तानी और सनातन धर्मी है, उनको आगे इसीलिए नहीं करते, उनको पता है ये खुद ही अपना अध्यक्ष खुद चुनते हैं। वो एक आपने पिक्चर देखी होगी, उसमें एक डायलॉग था, वो साहब जी वो जो चाचा है वही भतीजा है, और जो भतीजा है वही चाचा है, और चाचा कोई है ही नहीं। तो राहुल गांधी जी जो है खुद ही चाचा है, खुद ही भतीजा है, मम्मी बराबर में होती है, वोट करवा देते हैं, इशारे कर देते हैं कि राहुल गांधी को ही जिताना है। क्यों राहुल गांधी को जिताना है? आप अपनी पार्टी में पहले स्वतंत्रता लाइए, उसके बाद देश को एकजुट करने की बातें करिए। उनकी खुद की पार्टी एकजुट नहीं है। पप्पू पप्पू तो उनकी पार्टी के नेता खुद बोलते हैं, कोई पप्पू बोलता है, कोई चिंपू बोलता है, कोई चंपू बोलता है, राम जाने उनके कितने नाम रख दिए। तो जेएनयू का जो ये जो मुद्दा छिड़ा है, जो जेएनयू में जो घटना हुई है, बहुत निंदनीय है। एकजुट होकर रहिए, मैं भी देश का युवा हूँ, एकजुट होकर रहिए, देश को इकट्ठा रखिए। और नहीं तो योगी जी वाली एक बात आपको ध्यान होगी, जो मध्य प्रदेश में योगी जी की अब आग और ठंडाई शिमला वाली पहुंच चुकी है मध्य प्रदेश, और उसके बाद उत्तराखंड में भी पहुंच गई है, कि जो जिस भाषा में जवाब चाहता है उसको उस भाषा में जवाब दिया जाएगा, चाहे बुलडोजर से और चाहे उसको जेल में डाल के, क्योंकि जाते तो वहां पर वो सीधे हैं, मगर जब वो आते हैं तो वो वो तेरी सरफ सरकी वाला वो जो गाना आपने सुना है, वो वो पुष्पा बनकर आते हैं फिर बाहर कंधा टेढ़ा कर कर। योगी राज में जो उल्टा सीधा करेगा उसका कंधा टेढ़ा होगा। और इस देश में हम कलाम को पूछते हैं, कसाब को नहीं पूछते। ये देश कलाम को पूछने वाला है, कसाब को नहीं पूछते। और अगर हमारे मन में ये डरे हुए मुसलमान बोलते हैं, डरा हुआ मुसलमान शाहरुख खान करोड़ों अरबों रुपए कमा रहा है। और एक बहुत अच्छी बात मुझे याद आई बहन आपके माध्यम से, ये शाहरुख खान का लड़का नशा करता है, वो इतना डरा हुआ है वो ड्रग्स लेता है, और ड्रग्स लेने के बाद उसके ऊपर कार्रवाई करते हैं तो ये कहते हैं कि एक कौम के ऊपर कार्रवाई हो रही है। अच्छा, नशा करने वाले की भी कौम पूछी जाएगी अब कि भाई साहब आप कौन सी कास्ट के, बोले मुस्लिम है, तो बोले जी इसके ऊपर कार्रवाई कर दो। अच्छा, ऐसा होता है। बॉलीवुड में टोटल आप देखोगे कम से कम बारह सेलिब्रिटी मुस्लिम है, हमने कब उनका विरोध करा है? करोड़ों अरबों रुपए कमाते हैं। हम सलमान खान को भी पूछते हैं, विवेक ओबरॉय को भी पूछते हैं, धर्मेंद्र को पूछते हैं, तो हमने यूसुफ जो दिलीप कुमार जी हैं उनका नाम क्या है, यूसुफ ही तो है, हम तो उनको भी पूछते हैं। ये सिर्फ जो है ये एक जातिवाद की राजनीति 2014 के बाद एक प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है कि मोदी जी को हराना है। अब कैसे हराया जाए, वोट तो मिलते नहीं है। अब ईवीएम का मुद्दा भी खत्म हो गया है, क्योंकि लोगों को पहले तो ये कहते थे ईवीएम हैक कर लिया, अब फिर पब्लिक ने मोदी जी के समर्थन में वोट डालना शुरू करा तो फिर कहते हैं युवाओं को दिमाग हैक कर लिया। पहले आप खुद डिसाइड कर लो कि हैक क्या हुआ है और अपनी पार्टी को मजबूत करो, क्योंकि बीजेपी को ना मजबूत विपक्ष चाहिए, जो हिंदुस्तान में विपक्ष मजबूत नहीं है अभी। इनकी पार्टी की जो रैलियां होती है ना और जो इनकी मीटिंग होती है, इसमें उनके खुद के सदस्य पूरे नहीं होते। मैंने कई बार देखी है, मैंने कहा वो भाई साहब कहाँ, कह रहे नाराज है, उनको मनाने गए हैं। एक रावत जी हैं जो उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री है, नवजोत सिंह सिद्धू को मनाते मनाते उनकी पार्टी पंजाब से पलायन कर गई बेचारों की। क्यों चली गई? हमने तो नहीं भेजी। अब इसमें कह दो मोदी जी की साजिश है। अगर मोदी जी को कांग्रेस के लोग भी पसंद करते हैं तो बीजेपी तो स्वागत करती है। ज्योतिरादित्य सिंधिया आए, वो उस लायक थे, उस काबिल थे, उनके अंदर देशभक्ति की भावना थी, उनको मोदी जी की सारी मुहिम पसंद आई। आज उनको मंत्री पद दिया गया कि आप काम करिए, आपको मौका दिया है, काम नहीं करेंगे तो बीजेपी उखाड़ के फेंक देगी उनको कि आप साइड हो जाओ, कार्यकर्ता बन जाओ। तो ये जो भी अभी देश में प्रोपेगेंडा चल रहा है, बहुत गलत प्रोपेगेंडा चल रहा है। हिंदू धर्म शांत धर्म है, वही मैंने आपको इसी बात को विराम करूंगा। अगर आप कोई और सवाल ना पूछो मेरी बहन, ना छेड़ो हमें, हम फिलहाल सताए हुए हैं।